हलो फ्रेंड्स, यूनिवर्सल टेकनोलोजी फॉर ब्लाइंड मैं आप सब का स्वागत है, मैं हूँ हाशिम और आज के इस वीडियो में हम जिस एप्लिकेशन को देखेंगे, वो है एक money recognizer या currency detector आप इसे कह सकते हैं, तो visually impaired जो भी person रहते हैं उन्हें note पहचाने हम बड़ी दिक्कत रहती है, तो उसका solution यह application है, और जित्ती भी अभी तक application आई उनसे यह काफी तेज है, तो इसका नाम है RBI CDI, ठीक है, RBI CDI, तो 22MB की application है, play store पे आपको मिल जागी description मिल लिंक की देदूँगा, तो आप इसे वहाँ से भी download कर सकते हो, इसमें और भी flashlight वगरा के जो ह feature हैंगे, तो वो हम जो है, इस application को देखते हुए, बाकी option देखेंगे इसके, ठीक रहे हैं, CDI, CDI Please listen to the instructions carefully, instructions will be added once in every screen, if you want to skip, you can use the default back gesture of talk pack or double tap on the particular screen, You can listen to the instructions anytime, by taping on manual button in the help screen, करपया निर्देशों को दिहां से सुने, प्रतियक screen में निर्देश एक बार पढ़ें जाएंगे, यदि आप skip करना चाहते हैं, तो आप talk pack के defaults back gesture का उप्योग कर सकते हैं, अधवा, पिशेश screen पर double tap कर सकते हैं, आप help screen में manual button को टाप करके किसी भी समय निर्देशों को सुन सकते हैं, CTI, permission for mic to access voice command feature and camera to scan Indian banknotes, करपया mic को access करने के लिए, voice command feature तथा बार दिये back, note को scan करने के लिए, camera को अनुमती दें, one of two, okay, तो आप ऐसे voice की मदद से भी चला सकते हैं, और camera की permission देनी होगी, तो दो permission आपको इसे देनी हैं, ठीक है, तो हम दे देते हैं, allow cti, allow button, allow cti, allow button, allow cti, allow button, ठीक है, दोनों permission दे दी, welcome to cdi application, you can choose english or hindi language by pressing the button or by using voice command, to activate voice command, press the button present at the bottom of the screen, cdi application में आपका स्वागत है, आप बटन दबा कर तथा voice command का उप्योग करके, अंग्रेजी अथ्वा, हिंदी भाशा का चैन कर सकते हैं, voice command को अक्टिवेट करने के लिए, स्क्रीन के नीचे के बटन को दबाएं, आपको किस में चलाना है, उपर है English, नीचे हिंदी, उसके नीचे voice की voice बटन है, तो आप उसको क्लिक करेंगे, फिर एक बीप आवर जाएंगे, उसमें आप चाहिए, हिंदी बोलेगे, तो हिंदी लेंग्विज हो जाएंगे, इंग्लिश कहेंगे, तो हिंदी पर हिंदी अपनी अशक्तता की पुष्टी करें, एक द्रिश्टित बादित, दो, द्रिश्टित तता सुनने में बादित, तीन, उपरोक्त में से कोई नहीं आप स्क्रीन पर दिये गए बटन को दबा कर, अथवा voice कमांड का उप्योग करके, अपनी अशक्तता का जयान कर सकते है, voice क तो, इसमें आपने इंपेंड्मेंट सेलेक्ट करनी है, अब से उपर कान सी है, द्रिष्टी बाधित को चुनने के लिए बटन दबाएं अगर आप द्रिष्टी ही ने तो इस बटन पर क्लिक करना है द्रिष्टी और सुनने में अगर बाधित है तो उसकी नीच वाला उप्शन और अगर दोनों मैंसे कुछ नहीं तो तीसरे पर नीचे है द्रिष्टी बाधित को चुनने के लिए बतन कर देता हूं मैं आपने द्रिष्टी बाधित अशक्ता चुनने है हमारा सुझाव है कि आप टेक्स्ट स्पीच की सेटिंग को हिंदी में बदल दें सरवत्तम नतीजे है तू बैंक नोट को पीछे की रियर कैमरे के सामने लगबग 5-7 इंच की दूरी पर रखा जा सकता है वाइस कमांड का उप्योग करके अन्य स्क्रीन पर नेविगेट करने है तू आप स्क्रीन के नीचे मौजूद बटन पर टैक्प कर सकते हैं अन्य स्क्रीन पर जाने के लिए आप की विट सेटिंग मेन्यों हेल्प हों तदा हिस्ट्री बोल सकते हैं क्रिट्या स्कैन करें ठीके फ्रेंड्स तो यह अब यह तयार हो चुकिए स्कैन करने के लिए नोटों को पर उससे पहले हम इसका उप्शन देख लेंगे तो इसमें फ्लेश लाइट का उप्शन है तो अगर अंधेरा भी है तो इसमें फ्लेश लाइट आउनों के वह नोटों को अच्छे से पहचान लेगा ठीक है मेन्यू और वोइस कामाणड के जरी भी हम है अंधेर और जो बाकी आप्शन है उनको देख सकते तो मेन्यू में चलते हैं पहले इसकैन करन्सी पर जाने के लिए इस पर क्लिक करेंगे तो हम स्कैन करन्सी मेन्यू जो मोड है उस पर चले जाएंगे कौन-कौन से आपने नोड सर्च कियें सर्च करना हो इसकैन कियें वह आप एक महिने की जो इसकी रहती है वह देख सकते हैं हेल्प मेंग्यू रहेगा ठीक है और सेटिंग देख लेते हैं अपनी सेटिंग तथा अशक्थता के प्रकार को बदल सकते हैं आप वोईस कमांड का उप्योग करके अन्य स्क्रीन पर भी जा सकते हैं वोईस कमांड को अक्टिवेट करने के लिए स्क्रीन के नीचे के बटन को दबाएं का 6वी स्क्रीन था तलिए इंप्यायमेंट मतलब छो यह मुवर्यहीं अप्शन था भी शोड़्यहीं चाहईन था स्मयर्व और शौन रिष्टीहीन और सुनने में बाधित और आप देखिए कितनी जल्दी यह स्कैन करता है नोटों को पस इसके कैमरे के सामने हमें नोट रखने जो बैक कैमरे रहता है उसके सामने तस रुपए ठीक है बिल्कुल सही दस रुपए ठीक है 100 रुपए का नोट है यह बिल्कुल सही बिल्कुल ठीक 2000 रुपए बिल्कुल ठीक 500 रुपए ठीक है 50 रुपए ठीक है बिल्कुल 50 रुपए ठीक है बिल्कुल 20 रुपए ठीक है बिल्कुल 20 रुपए बिल्कुल ठीक 200 रुपए तो मैंने जहां तक है सारे नोट इस पे दिखा लिए और सारे ही इसने सही सही बताएं यह से बैक कर देता हूं मैं तो ठीक है फ्रेंट्स इस एप को हमने पूरी तरह देख लिया है और उम्मिद करता हूं एप्लिकेशन आपको पसंद आएगी तो अप्लिकेशन पसंद आए तो आप प्ले स्टोर या डिस्क्रिप्शन से इसे डाउनलोड कर सकते हैं लेकिन उससे पहले मैं बता दूं कि कई बार यह अप्लिकेशन गलत बता देती है ना तो आप इससे पहले अच्छे से चेक कर लें पर रख लें और उसके बाद इस से देखा है अप्लिकेशन पूरे नोट सही बताती है ठीकर फ्रेंड्स तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आगा वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा और अपने साथियों और दोस्तों के साथ शेयर करना और चैनल सब्सक्राइब कर लेना उन लोग उस करना हूँ जितने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अगले वीडियो मिलेंगे नई अप्लिकेशन या इंफोमेशन अकसाथ तब तक लिए बाई